साथियों, अभी कीश्वी सदी का भारत नया भारत है आज जब भारत वैश्विक पटल पर अपनी नई छबी गड़ रहा है तब दुनिया का नजरिया भी तेजी से बदल रहा है आज दुनिया भारत को जानना समझना चाहती है आज आप डिजिटल प्लेश्वोंस पर जाएए कितनी बड़ी संख्या में विदेशी भारत की कहानी दुनिया को बता रहे हैं इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए अब बहुत जरूरी है कि देश में इज अफ ट्रविल उसको सुनिशित कर दिया जा है इसी सोच के साथ बीते आठ वर्षों में भारत ने इज अफ ट्राविल बढ़ाने के लिए अपने टूरिजम प्रोफाइल का विस्तार करने के लिए हर संभव प्रयास किये आप देखेंगे कि हमने वीजा की प्रक्रिया को आसान किया वीजा ओन एर्राइवल की सुविदाओं को बढ़ाया हमने आधुनिक इंफ्रासक्तर और लास्ट माइल कनेक्टिविटी पर फोकस किया एर कनेक्टिविटी के साथ ही डिजिटल कनेक्टिविटी मोबाइल कनेक्टिविटी रेल्वे कनेक्टिविटी हम सभी पर ध्यान दे रहे हैं आज रेलिवे से अधिकतर टूरिस्ट डेस्टिनिशन जूड रहे हैं। तेजस और वंदे भारत एक्सप्रेश जैसे आधुनिक ट्रेनों रेलिवे का हिस्सा बन रही हैं। विश्टानम कोच वो ट्रेने परियाटकों के अनुभव का विस्थार कर रही हैं। इन सभी प्रयासों का असर भी हम निरंतर अनुभव कर रहे हैं। साल 2015 में देश में डोमेस्टिक टूरिस्ट की संख्या 14 करोर थी। पिछले साल ये बढ़कर करीब करीब सतर करोर तक पहुँच गई थी। अब करोना के बाद देश और दुनिया भर से टूरिजम बहुत तेजी से बढ़ रहा है। गोवा जैसा टूरिस्ट डेस्टिनेशन में सबसे पहले बैसिल लगाने के फैसले का भी लाग गोवा को मिल रहा है।